आज हम बात करेंगे कि जो इंटास कंपनी की जो ये जाइमो पैट किस चीज में काम आती है इसके कोई साइड इफेक्ट या और लोग के साइड इफेक्ट हो सकते हैं या नहीं भी और डोग में और कैट में ये कितनी एमेल दे हलो एवरिवन आम यूर फ्रेंट यूर होस्ट योगेस कुमार आई वेलकम यूर फेवरेट यूटुब चैनल देट इज बानसुर पैट क्लिनिक फर्स्ट हम इसका इंट्रोडेक्शन देखिए इंटास कंपनी की जाइमो पैट नाम करके ये सिरप आती है जो की 30 ml की ये सिर प्रक्स में इसको उपयोग ले सकते हैं देखिए मैनली दोग और कैट में ही उपयोग लेह आती है और हम ये बात करेंगे कि इसकी यूजिज या इसकी यूजिज क्या-क्या है देखिए एक तो यह इन्डाइजेशन यानि कि कभी भी डोग जैसे खाना-खाते के साथ में वुमैटिंग कर दिया या कई बार ये होता है कि आप फिर चैंज कर रहे हूं तो डोग के डाइडिया यह वुमैटिंग हो जाती है तो, इन्डाइजेशन में भी, यानी, डाइजेशन को सही करने में यह काम आता है, और दूसरी बात, यह गेस्टरिक प्रोब्लम में भी यह काम आता है, यानी, गेस्टरिक फोब्लम के simptom, डॉग में, पेट, फूलना, देखेए, यह विशेस करके जो छोटे पपीज होते हैं, एक से 3-4 मेने के जो पपी होते हैं, उनमें विशेस करके होता है, यानि जो आप अपने पपीज को या कैट को मिल्क देते हो, यानि दूद पिलाते हो, जिसे गाय का, बैंस का, बकरी का, तो उसकी वज़े से ये ओवरडोज या उसकी वज़े से ये डोग में पेट फूलने की समझ्या आती है तो ये उसमें भी यूज आता है और जैसे कि डोग या पपी कूंकू की आवाज करने लग जाता है खाना खाने के बाद या खाना खाने से पहले तो देखिए हम आपको दिखाएंगे देखिए जैसे कि आप आपको वीडियो दिखाएंगे कि आप में आप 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 कि अब ये वीडियो देखिए तो ये देखिए इसमें पपी कुंकु की आवाज करता है खाने खाने के बाद में उसके पेट में पेट में मरोडे या पेट में दर्द पेन होता है उसकी बज़े से ही ये कुंकु की आवाज करता है यदि आपका पैट ऐसे करें तो आप जैमो पैट या डीजी टोन वो आती है हिमाले की इन दोनों में से आप अपने पैट को जरूर दीजिए और अब हम ये देखते हैं कि इसको खाना खाने से पहले दे या खाना खाने के बाद में देखिए यदि आप हमारे यूटूब चैनल पर फर्स टाइम आई हो तो प्लीज आप हमारे यूटूब चै आप से इंफर्मिशन शेयर करते हैं हमने यह यूटूब चैनल जो हमारे इस्टेड हो गया है उनका फ्री ओप को स्टीटमेंट कर सके हम इसलिए हम यह यूटूब चैनल बना रखे हैं तो प्लीज आप हमारे यूटूब चैनल को और हमारी इस वीडियो को लाइक और सब् कह ले दें या बाद में दें देखिए खाना खाना खाने से आब को बाद में ही देनी हैं क्यों कियوج Stephanie हमने यह यूज लेके देखी होई है आप घाड को दस्क को कि यानि डाइरिया होने की संबावना होती है तो प्लीज आप अपने डोग को या पपीज में या किटन को खाना खाने के बाद में ही पिलाएं अब हम इसका कि अपने पपीज को या किटन को या कैट को या डोग को कितनी ml अपने पैट को पिलाएं देखिए इस पर लिखा हुआ भी है कि 0.7 से ड्रोप्स अप्रोक्समेटली 0.5 ml से 1 ml के 20 में आप अपने पपीज को पिला सकते हैं यहनी यदि आपका पपी 1 मन्त, यानि 1 मन्त का है तो आप अपने पपीज को 0.5 ml सुदह और 0.5 ml शौम करके आपको पिलानी है यदि उससे बड़ा है यानि 3 से 4 मेहने के सम्टिंग है तो आपको 1 ml सुदह और 1 ml शौम करके आपको पिलानी है उसके बाद में हम बात करेंगे small breeding यानि 10 kg body weight से जो कम के हैं या 10 kg body weight जिनका है यानि एक से एक साल के जो something है या एक साल के जो बीच में हैं उनको कितनी ml प्लाएं देखे इस पर लिखा हुआ है 1 ml से 1.5 ml के बीच में आप पिला सकते हो यानि आपका डोग या पपी 6 मंद का है या 8 मंद का है तो आप उसको 1.5 ml आप पिला सकते हो 1.5 ml मौर्निंग में और 1.5 ml आपको इवनिंग में यानि शाम के वक्त आपको पिलानी है और अब हम बात करेंगे कि किटन में या कैट में कितनी ml प्लाइं गतन में आपको डोज या कैट में आपको डोज कम ही रखनी है यदी आपकी किटन अभी एक मेने के संथुझ है तो आपको वसको 0.3 ml से 0.5 ml के बीच में आपको पिलानी है यदि आपकी cat 7 to 9 या 1 verse की something है तो आपको last 1 ml से 1.5 ml के 20 में आपको plan है यदि आपका फिर भी कोई question रह गया हो या छूट गया हो तो आप हमारे को comment box में बता दीजे हम आपके question का 100% sure हम आपके question का answer जरूर देंगे और same जैसे कि अब ये जाइमो पैट है यदि आपको ये ना मिले तो ये digitone plus या digitone या digitone ये हिमाले company की सिरप आती है आप इन में से भी आप use ले सकते हो यदि आपका 6 मैंने या साल के something आपका dog है या puppy है तो आपको digitone लेनी है और यदि उससे बड़ा है यानि आपको लग रहा है कि मेरा dog एक साल से बड़ा है तो आपको digitone plus लेनी है थैंक यू फोर वाचिंग मैं वीडियो मैंने वाद वीडियो मैं वीडियो झाल झाल